राम राम दोस्तों ध्यान मारवित ममता कापड़ी में मैं आप सभी लोगों का तही दिल से स्वागत करती हूँ क्योंकि आप सभी को पता है कि इस दिनों के लिए हम बिलकुल बंध हैं अपनी घरों में तो इस समय का उपयोग कैसे किया जाए तो मुझे राम चरित मानस पढ़ने से अधिक उचित कोई भी चीज नहीं लगी तो आज से भी मैंने स्टार्ट किया कि मैंने राम चरित मानस स्टार्ट किया तो उसके कुछ स्टार्टिंग के ऐसे दोहे और चौपाईयां हैं जिनका अर्थ मैं पढ़ रहे थी तो मज़ा आ गया वाई गड़ तो मैंने सुझा आप लोगों के भी साथ में शेयर करती हूं पर आपको स्टार्टिंग के एक कुछ दोहे और चौपाईयां सुनके मुझे इतना जरूर पताया जो भी लोग देखेंगे उनका मन जरूर करेगा कि इतने अच्छे शब्दों में प्रोया है तुलसिदास जी ने सबसे पहले तो उनको प्रणाम और धंजवार कि ऐसा महान ग्रंद हम लोगों के सामने वो लाए तो आईए ज्यादा समय ज्यादा लंबे वीडियो नहीं बनाएंगे छोटे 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 दो या तीन दोहों के चाकिता कि आप चलते फिरते कभे भी देख सकाएं तो सुरू करते हैं अर्थात जिनकी क्रपा से गुंगा भी बोलने वाला हो जाता है पंगु यानि की जिसके पैर नहीं है जो अपाहिज है वो भी पहार पर चड़ जाता है कली के संपूर पापों को जलाने वाले वे सूर्य भगवान मुझे पर प्रसन हो यानि की इस प्रथम दोहे में उन्होंने सूर्य भगवान की प्रार्धना करी है उनसे सबस्त विस्व की कुसलता के लिए उन्होंने मंगल कामना करी है फिर आगे बढ़ते हैं नील सरोर हुश्याम तरुन अरुन बारिज नयना करव सोमम उरगां सदाक्षीर सागर सयना अर्था जिनका शरीर नील कमल के समान श्याम है और नवीन लिखे हुए लाल कमल के समान मेत्र हैं जो सदाक्षीर सागर में सयन करते हैं यानि कि वे विश्णु भगवान मेरे हिर्दय मंदिर में निवास करें कुंद इंदुसम देह उमारमन करुना नयना जाही दीन पर नेह करव क्रपा मर्दन मयना कुंद के फूल और चंद्रमा के समान दिह वाले उमावर दया के स्थान कामदेव को भश्म करने वाले जिन्हें दीन जनों पर स्नेह है वे शिव जी मुझ पर क्रपा करें मैं गुरुजी के चरण कमलों को प्रडाम करती हूँ जो क्रपा के समुद्र और नर रूपी हरी हैं जिनके वचन रूपी सूरिकी किरणों से अज्यान रूपी अंधकार समों नश्ट हो जाता है